मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम एवं हनुमान जी की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, हनुमान जी कलयुग में भी सशरीर इस पृथ्वी पर हैं। हनुमान जी को माता सीता का आशीर्वाद है। माता सीता ने हनुमान जी को अजर अमर का वरदान दिया था। अजर अमर गुण निधि सुत हो हूँ करहूँ बहुत रघुनायक छो हूँ। तो हनुमान जी को अगर आप प्रसन्न रखते हैं तो स्वतः आप पर प्रभु श्री राम की कृपा हो जाएगी, क्योंकि हनुमान जी के बिना प्रभु राम की आराधना और प्रभु राम से मिलना संभव नहीं है। ऐसे तो हनुमान जी की पूजा प्रत्येक दिन करनी चाहिए, लेकिन मंगलवार का दिन हनुमान जी को समर्पित है। इसलिए हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए विधिवत पूजा मंगलवार के दिन की जाती है। मान्यता है कि मंगलवार के दिन विधि विधान से और कर्पूर जलाकर हनुमान जी की आरती करने से भक्तों को उनका आशीर्वाद मिलता है और उन्हें किसी भी भय से मुक्ति मिल जाती है। इसके अलावा भक्तों को भय, संकट और शत्रुओं का नाश करने के लिए कुछ चमत्कारी मंत्र का जाप करना चाहिए। तो आइए आज आपको हम कुछ शक्तिशाली हनुमान जी को मंत्र को बताते हैं। हनुमान जी के इन मंत्रों का करे जाप। मनोज बंग मारू मारुत तुल्य वेगं अजितेन्द्रिय बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथ मुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए इस मंत्र को सबसे प्रभावी मंत्र माना गया है। इस मंत्र के जाप से भक्तों को सुख एवं समृद्धि प्राप्त होती है, साथ ही सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है और मनुष्य के सारे दुख दर्द समाप्त हो जाते हैं। अगर आपके परिवार में क्लेश है, अगर गरीबी दूर करना चाहते हैं तो हनुमान जी के इन मंत्रों का जाप आप करें। ओम नमो भगवते हनुमते नमः। परिवार में क्लेश, दुख या गरीबी दूर करने के लिए हनुमान जी के इस मंत्र का जाप अवश्य करना चाहिए। इस मंत्र से भक्तों को सुख एवं शांति प्राप्त होती है।
ओम हंग हनुमते रुद्रात्काय हुं फट। इस मंत्र के जाप से हनुमान जी शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने की शक्ति प्रदान करते हैं। साथ ही जो संकट उत्पन्न हो रहे हैं उनसे भी आपको छुटकारा मिल जा सकता है। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय हनुमान।